Dear students, uh, now we are going to study Kendall Tau's B's correlation coefficient. Kendall Tau's B correlation coefficient जो है वो भी एक non parametric test of association है। uh, जैसे हमने एक इससे पहले non parametric test of association पढ़ा जो कि Spearman rank order correlation coefficient था, और हमने एक जो है पैरामेट्रिक टेस्ट ऑफ एसोसिएशन पढ़ा जिसको जिसका नाम था पियर्सन आर कोरिलेशन कोफिशिएंट। तो जो ये कैंडल टॉ बी का जो कोरिलेशन कोफिशिएंट है आ, ये ऑर्डिनल लेवल के जब आपके पास वेरिएबल्स हों तो उसके ऊपर हम आ, जो है कंडक्ट करते हैं। यानी कि भी जैसे कोई इंटरव्यूज़ का डेटा है, उन्होंने डिफरेंट को आ, जो है एक ऑर्डर में रैंक कर दिया है, या आपके पास वैसे ही कोई ऑर्डिनल लेवल की रीडिंग्स है दो वेरिएबल्स की, तो उसके ऊपर जो है हम ये टेस्ट कंडक्ट करते हैं। तो कैंडल टॉ बी का जो फार्मूला है वो C minus D into C plus D है। आ, इसमें सी फॉर कंकॉर्डेंट पेयर्स और डी फॉर डिसकॉन्कॉर्डेंट पेयर्स। आइए हम देखते हैं कि ये क्या चीज़ है। ये मेरे पास एक टेबल है जिसमें बारह जो है आ, जो स्टूडेंट्स को रैंक किया है for the admission in PhD sociology by interviewer one और इंटरव्यूअर टू। तो उन्होंने इनको रैंक कर दिया है एक ऑर्डर में एक से बारह, और इंटरव्यू टू ने भी इनको रैंक कर दिया है एक से बारह। तो पहले हम इनके क्या करेंगे, कंकॉर्डेंट पेयर्स निकालेंगे with respect to the interview two. तो हमारे पास ये देखते हैं कि जो फर्स्ट जो रिस्पोंडेंट है उसको रैंक किया गया है वन। तो इसका हम देखेंगे कि इससे जो बड़ी वैल्यूज़ हैं वो यानी बारह जो है हाईएस्ट वैल्यू दी गई है रैंक में, तो वन से जो बड़ी वैल्यूज़ हैं वो अलेवन है, यानी वन के बाद टू से लेके ट्वेल्व तक जो हमारे पास वैल्यूज़ आती हैं कंकॉर्डेंट पेयर्स एक्चुअली उन्हें कहते हैं, तो वो अलेवन है। अब अगर हम दूसरा रिस्पोंडेंट देखें तो इंटरव्यू टू ने उसे टू रैंक किया, तो अब टू से बारह तक जो बड़ी वैल्यूज़ हैं वो टेन है। अब थ्री का रैंक किया गया है थर्ड रिस्पोंडेंट हो, तो इससे बड़ी वैल्यूज़ जो हैं बारह तक वो नौ है। अब आ, जो है फाइव है आ, जो रिस्पोंडेंट नंबर फोर, उसको रैंक किया गया है इससे पे नंबर फाइव पे, तो इससे बड़ी वैल्यूज़ बारह तक सेवन है। अब इसके बाद जो रिस्पोंडेंट फाइव है उसको फोर रैंक किया गया है, आ, मगर हम क्योंकि इससे पहले हमने रैंक कर दिया इससे ऊपर वाले पार्टिसिपेंट फाइव।
एज फाइव, तो हम जो फोर के लिए भी इसको फाइव ही लेंगे और हमारे पास जो इससे बड़ी वैल्यूज़ हैं वो सेवन ही आएंगी। इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है वो सेवन लेवल पे रैंक हुआ है, तो उसके लिए जो कंकॉर्डेंट पेयर्स हैं वो फाइव हैं। तो इस तरह चलते चलते हमारे पास कंकॉर्डेंट पेयर्स वन तक बनते हैं। अब डिसकॉन्कॉर्डेंट पेयर्स क्या हैं कि क्या इंटरव्यू वन और इंटरव्यू टू के दरमियान रैंकिंग में कोई डिफरेंस है? तो हम ये देखते हैं इंटरव्यू वन और इंटरव्यू टू ने जो है रिस्पोंडेंट वन को इक्वली रैंक किया, तो इधर कोई डिफरेंस नहीं है। हमें ये डिफरेंस नज़र आता है रिस्पोंडेंट नंबर फोर पे, जहाँ पे फोर और फाइव है, तो वहाँ पे इसको हमने as a one discordant pair लिया है। इसी तरह सिक्स माइनस सेवन करें तो हमारे पास ये एक का डिफरेंस आता है। इसी तरह नाइन माइनस टेन करें तो वहाँ पे भी एक का ही डिफरेंस आ रहा है हमारे पास। तो हमने इनका सम ले लेंगे तो ये हमारे पास सी की वैल्यू आ जाएगी, और जब इनका सम लेंगे तो ये हमारे पास डी की वैल्यू आ जाएगी। तो हमारा फार्मूला था C minus D divided by C plus D. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो है इसकी कैंडल टॉ बी की वैल्यू आ जाएगी। अब हम देखते हैं कि इसका प्रोसीजर हम एस पी एस एस में कैसे करते हैं। एस पी एस एस में हम एनालाइज में जाएंगे, एनालाइज में कोरिलेट पे आएंगे और बाइवेरिएट को सेलेक्ट करेंगे। बाइवेरिएट को सिलेक्ट करने के बाद हम इंटरव्यू वन और इंटरव्यू टू को यहाँ पे ले आएंगे सेलेक्ट करके, और पियर्सन वाली जो ऑप्शन है इसको अनचेक करके कैंडल टॉ बी पे ले आएंगे। तो उसके बाद जब हम देखते हैं तो हमें ये इंटरव्यू वन और इंटरव्यू टू की जो उन्होंने रैंकिंग है उनके दरमियान रिलेशनशिप देखें तो ये पॉइंट नाइन ज़ीरो नाइन है, तो हाईली सिग्निफिकेंटली स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है। तो इस तरीके से हम जो है अपना कैंडल टॉ बी का कॉफिशेंट कंप्यूट कर लेते हैं। और कैंडल टॉ बी का कॉफिशेंट स्पेसिफिकली तब ज़्यादा यूज़ होता है जब इसमें टाइड रैंक्स आना शुरू हो जाए। जब स्पेयरमैन रो का जो डेटा है उसमें अगर टाइड रैंक्स ज़्यादा हैं तो फिर आप स्पेयरमैन रो की बजाय कैंडल टॉ बी का यूज़ करते हैं। तो ये नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है मोनोटॉनिक रिलेशनशिप को देखने के लिए, यानी जो रिलेशनशिप लीनियर इन नेचर हो उसको देखने के लिए हम चेक करते हैं। इसकी भी वैल्यू ज़ीरो से वन के दरमियान होती है, पॉजिटिव है तो डायरेक्ट रिलेशनशिप है, नेगेटिव है तो इन्वर्स रिलेशनशिप है। तो ये एक आपको मैंने ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दे दिया है कैंडल टॉ बी का, और इसका फॉर्मूला क्या है और इसको एस पी एस एस में हम कैसे कंडक्ट करते हैं।